नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। अभी हाल ही में Mexico से खबर आ रही है कि वहाँ पर एक 59 इयर्स के व्यक्ति की मौत हुई H5N2 Birdflu virus के वजह से, और ये पहली ऐसी डेथ अभी तक WHO यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने रिपोर्ट करी है जो H5N2 Birdflu virus की वजह से हुई है। काफ़ी रिसर्चर्स का ऐसा दावा है कि आने वाले समय में एक नया पेंडेमिक बन सकता है। तो इससे रिलेटेड जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उन सारों को हम इस वीडियो में कवर करेंगे। आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य करेगा। पॉलिटिक्स, टेक्नोलॉजी, GK Tricks, geography, science, environment, ecology की तमाम वीडियोस को देखने के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हमारी प्लेलिस्ट और CurrentAffairs के बाकी वीडियोस को देख के आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है, इसलिए समय निकाल के हमारे चैनल को जरूर चेक करिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, अभी पहली नॉन डेथ हुई है H5N2 strain of birdflu virus की वजह से, जो कि रिकॉर्ड की गई है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, और ये हुई है Mexico में, जो कि नॉर्थ अमेरिका का देश है, जहाँ पे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका भी आता है और एक दूसरा देश जो आता है वो आता है कनाडा। तो यहाँ कनाडा है, ये यूएसए है, और नीचे जैसे यहाँ Mexico है, तो Mexico में पहली नॉन डेथ हुई है H5N2 strain of birdflu virus की वजह से, जिसको WHO ने रिकॉर्ड किया है। जिस व्यक्ति की मृत्यु हुई है वो 59 ईयर्स का है। इस इंसान को फीवर हुआ, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ हुई, डायरिया हुआ, ये सारे सिम्टम्स लेके जब ये हॉस्पिटल गया वहाँ पे इसकी मृत्यु हो गई। और वहाँ पे जब इसकी बॉडी को स्टडी किया गया, इसके ब्लड सैंपल्स को स्टडी किया गया, तो पाया गया कि इसकी मृत्यु virus की वजह से हुई है। हालांकि ये जो व्यक्ति था इसे और भी कुछ प्रॉब्लम्स थी, जैसे कि क्रोनिक किडनी डिजीज़ है, टाइप 2 डायबिटीज़ है और सिस्टमिक आर्टरी हाइपरटेंशन है। इन सारी बीमारियों की वजह से हो सकता है कि ये व्यक्ति ज़्यादा ससेप्टिबल बन गया हो इस इन्फेक्शन के लिए, H5N2 virus के इन्फेक्शन के लिए। अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट केस है क्योंकि ये फर्स्ट प्रूवन केस है जहाँ पे एक व्यक्ति की, ह्यूमन बीइंग की H5N2 virus की वजह से मृत्यु हुई है पूरी दुनिया में, क्योंकि मुख्यतः ये जो virus है ये चिकन्स में पाया जाता है, चिकन्स में होता है और चिकन्स की इसकी वजह से मृत्यु भी होती है। और कई कई बार हमने ऐसा भी देखा है कि कई चिकन्स को मारना भी पड़ा ताकि इस virus को कंटेन किया जा सके, ये स्प्रेड ना हो पाए। हालांकि एक और हैरान करने वाली बात यह है, मिस्टीरियस बात यह है कि यहाँ पे जो व्यक्ति है ये कभी भी चिकन्स के डायरेक्ट टच में नहीं आया, ना किसी एनिमल के डायरेक्ट टच में आया। अब यहाँ पे कभी भी का मेरा मतलब ऐसे नहीं कि ज़िंदगी में कभी आया ही नहीं, आया होगा, लेकिन पिछले कुछ महीनों में जब इसको ये बीमारी हुई तो उसके कुछ पिछले महीनों में ये ना तो चिकन्स ना एनिमल्स के कंटेक्ट में आया, मतलब ये डायरेक्ट टच में नहीं आया, और फिर भी इसको ये virus हो गया और इस virus की वजह से इसकी मृत्यु होगी। तब ये काफ़ी मिस्टीरियस है कि अगर ये व्यक्ति चिकन्स और एनिमल्स के डायरेक्ट टच में आया ही नहीं तो फिर ये virus इसकी बॉडी में पहुंचा कैसे। इस पॉइंट ऑफ टाइम पे ये virus का जो सोर्स है ये फाउंड नहीं हो पाया है, ये अननोन है। लेकिन H5N2 outbreak जो है ये मुख्यतः इस एरिया में जहाँ से ये व्यक्ति आता है उस एरिया में चिकन्स में कुछ समय पहले देखने को मिली थी। अब हेल्थ ऑफिशियल्स उस जगह में जहाँ पे ये व्यक्ति रहता था जिसकी मृत्यु हुई है, वहाँ पे जितने भी फार्म्स हैं उनको क्लोजली वॉच कर रहा है, क्लोजली मॉनिटर कर रहा है, ताकि कोई ना कोई एविडेंस ऐसा मिले जिससे हम ये पता लगा सकें कि उस व्यक्ति तक ये virus पहुंचा कैसे। अब बात करते हैं H5N2 virus के बारे में। देखिए, सबसे पहले ये virus आयरलैंड में देखा गया था 1983 में। सीधा सवाल पूछा सकता है कि बताइए H5N2 virus सबसे पहले कहाँ और कब देखा गया? तो कहाँ देखा गया? आयरलैंड में। कब देखा गया? 1983 में। ये virus काफ़ी पैथोजेनिक, हाईली पैथोजेनिक टाइप है एवियन इन्फ्लुएंजा का और ये मोस्टली बर्ड्स को अफेक्ट करता है। 2015 में ये यूएस के चिकन फार्म्स में भी स्प्रेड हुआ था, जिसकी वजह से वहाँ पर लाखों की संख्या में बर्ड्स को मारना पड़ा ताकि इस बीमारी को कंटेन किया जा सके और स्प्रेड करने से रोका जा सके। अब ये virus जो है ये मोस्टली बर्ड्स को अफेक्ट करता है, लेकिन कुछ केसेस में ये ह्यूमन बींग्स को भी अफेक्ट करा है, ऐसा कई बार रिकॉर्ड किया गया है। और यही कारण है कि हेल्थ ऑफिशियल्स पॉसिबिलिटी जता रहे हैं कि ये जूनोटिक डिजीज़ भी हो सकती है, जूनोटिक स्प्रेड भी इसका हो सकता है। अब यहाँ पे बात है कि जूनोटिक डिजीज़ क्या होती है। जूनोटिक डिजीज़ को मैंने अच्छे से एक अलग वीडियो में कवर किया है, जहाँ पे मैंने जूनोटिक डिजीज़ का पूरा का पूरा कंसेप्ट आपको समझाया है और कुछ इंपॉर्टेंट बीमारियाँ भी बताई हैं जो जूनोटिक diseases कहलाई जाती हैं। तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा, काफ़ी नई चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। अब रिसर्चर्स जो हैं उन्होंने ये भी दावा किया है, जो कि काफ़ी खतरनाक चीज़ हो सकती है अगर आने वाले समय में ऐसा कुछ होता है तो। रिसर्चर्स का ऐसा मानना है कि H5N2 virus जो है ये बाकी फ्लू वायरसेस के साथ मिक्स हो सकता है और जिसके वजह से ये पैंडेमिक भी क्रिएट कर सकता है। पैंडेमिक जैसे कि कोविड नाइन्टीन था। कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट GK Questions को मैंने अलग वीडियो में कवर किया, जरूर देखिएगा। ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं है कोविड से रिलेटेड जो मैंने उसमें कवर नहीं किया है। अगर आपने वो वीडियो देख ली तो ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है जो कोविड से रिलेटेड आप गलत कराएं, इसलिए इस वीडियो को जरूर देखिएगा, लिंक पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अब हमने बात करी पैंडेमिक की, तो देखिए अभी इस समय क्लाइमेट चेंज की वजह से पूरी दुनिया में जो ग्लेशियर्स हैं वो पिघल रहे हैं। अभी हाल ही में वेनेजुएला पहला वो देश बना है जिसने अपने सारे के सारे ग्लेशियर्स को खो दिया है। इस करंट अफेयर को भी मैंने अच्छे से अलग वीडियो में कवर किया, जरूर देखिएगा, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। मगर अब ये बात मैं यहाँ पे बता क्यों रहा हूँ, क्योंकि ग्लेशियर्स के नीचे काफ़ी ऐसे virus हैं या बैक्टीरियाज हैं जो छिपे हुए हैं। जैसे ही ये ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं वो जो virus हैं वो बाहर आ रहे हैं। पूरी दुनिया के जो रिसर्चर्स हैं उनका ये दावा है कि ये जो virus हैं ये आने वाले समय में और ज़्यादा बड़ा पेंडेमिक, कोविड से भी बड़ा पेंडेमिक ला सकते हैं। अब ये जो virus बाहर आ रहे हैं जो ग्लेशियर्स के अंदर छिपे थे, इस कंसेप्ट को हम बोलते हैं वायरल स्पिल ओवर। तो इसको मैंने अच्छे से एक अलग वीडियो में कवर किया है, इसको भी ज़रूर देखिएगा, ये भी आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे मैंने आपको तीन चीज़ें बताई, एक तो जूनोटिक diseases क्या होती हैं, दूसरा कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट जीके फैक्ट्स, तीसरा वायरल स्पिल ओवर और चौथा कि वेनेजुएला ने अपने पूरे के पूरे ग्लेशियर्स खो दिए हैं। तो इन सारी चीज़ों को विस्तार से मैंने अलग अलग वीडियोस में कवर किया है, ज़रूर देखिएगा, सारों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। दोबारा अपने वीडियो पर आते हैं कि रिसर्चर्स का ऐसा मानना है कि H5N2 virus बाकी फ्लू वायरसेस के साथ मिलके एक बड़ा पेंडेमिक भी आने वाले समय में बना सकता है, जो कि काफ़ी खतरनाक चीज़ है। अब यहाँ पे इकोलॉजिकल स्टडीज़ ये बताती हैं कि जो माइग्रेटरी बर्ड्स होते हैं, जो एक जगह से माइग्रेट होके दूसरी जगह जाते हैं, जैसे मान लीजिए कि ये एक्स जगह है, यहाँ पर एक बर्ड है, इस बर्ड में क्या है, इस बर्ड में virus है। अब ये जो बर्ड है ये माइग्रेटरी है, तो यहाँ से ये बर्ड उड़ता हुआ माइग्रेट करता हुआ मान लीजिए कि यहाँ वाई पोजीशन में गया।
अब यहाँ पे ये जो बर्ड जाएगा तो इसमें virus है। अब यहाँ पे बाकी जो बर्ड्स होंगे इसके कंटेक्ट में आएंगे और उनमें भी ये जो virus है ये फैल जाएगा। तो इकोलॉजिकल स्टडीज ये बताती हैं कि जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं ये बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं इस प्रकार के वायरसेस को स्प्रेड करने का पूरी की पूरी दुनिया में, जिसकी वजह से न सिर्फ वाइल्ड बर्ड पॉपुलेशन अफेक्ट होती है बल्कि पूरी की पूरी चिकन इंडस्ट्री भी अफेक्ट होती है। तो यह है दोस्तों इस लेक्चर का एनालिसिस। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। पॉलिटिक्स, इकोनॉमी, जीके, geography, science, environment, ecology की तमाम वीडियोस को देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो हमारी प्लेलिस्ट को CurrentAffairs की बाकी वीडियोस को देख के आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है, इसलिए समय निकाल के हमारे चैनल को जरूर चेक करिएगा। जीके CurrentAffairs और GK Tricks ऐसे वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि किसी वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।